वरिष्ठ नेता और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव सीताराम येचुरी का गुरुवार को निधन हो गया। उन्होंने बहत्तर वर्ष की उम्र में अंतिम सांस ली। वो लंबे समय से बीमार थे। उन्हें पिछले दिनों AIIMS में भर्ती किया गया था। बहत्तर वर्षीय माकपा नेता सीताराम येचुरी को पहले 19 अगस्त को AIIMS में भर्ती कराया गया था। बाद में उन्हें आईसीयू में ले जाया गया था। तभी से उनका इलाज किया जा रहा है। गुरुवार को उनकी तबीयत एक बार फिर बिगड़ गई थी। येचुरी को फेफड़ों में इंफेक्शन था। इसके कारण उनको निमोनिया हो गया था। कुछ दिनों से उनकी हालत गंभीर बनी हुई थी। AIIMS की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक सीताराम येचुरी के परिजनों ने उनके पार्थिव शरीर को AIIMS को दान कर दिया है। आपको बता दें कि सीताराम येचुरी का निधन निमोनिया से हुआ है। निमोनिया के कारण फेफड़ों में इंफेक्शन हो जाता है। जब ये इंफेक्शन बढ़ने लगता है तो लंग्स की क्षमता पर असर पड़ता है। संक्रमण बढ़ने के कारण मरीज का सांस लेना मुश्किल हो जाता है। निमोनिया के कारण सेप्सिस हो जाता है। ऐसा निमोनिया के बैक्टीरिया के खून में जाने के कारण होता है। इससे सेप्टिक शॉक लगता है और बीपी तेजी से गिरने लगता है। बीपी कम होने का सीधा असर हार्ट और अन्य अंगों पर पड़ता है। इन अंगों में खून की सप्लाई सही तरीके से नहीं हो पाती है और इससे मल्टीपल ऑर्गन फेलियर हो जाता है। कुछ मामलों में निमोनिया के कारण लंग्स में फोड़ा हो जाता है और लंग्स में तरल पदार्थ भर जाता है। इससे रेस्पिरेटरी फेलियर हो जाता है, जिससे मरीज की जान बचाना मुश्किल हो सकता है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।